चलिए अब हम बात करते हैं पुष्प की संरचना के बारे में। सात दशमलव पांच पुष्प की संरचना। गुलाब के पौधे के तीन आरेख दिए गए हैं यहाँ पर, ए बी सी जो कि सात दशमलव एक नौ ए बी सी है। कौन सी स्थिति में आप पौधों को भली भांति पहचान सकते हैं और क्यों, आपको वो बताना है। चित्र सात दशमलव एक में पुष्प को रंगने के लिए आपने किस रंग का प्रयोग किया था? क्या सभी पुष्प रंग बिरंगे होते हैं? हाँ होते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर गुलाब का पौधा है जिसमें पत्ते के अलावा दिया गया है, खाली डंडी है, तो खाली डंडी देखकर आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि पौधा कौन सा है, ठीक है। उसके बाद पत्ती अगर मिल जाती है तो कुछ अंदाजा हमें लग जाता है, और जब उसके साथ फूल भी आ जाए तो बस, तो फिर तो हम सीधे तौर पर पहचान कर सकते हैं। अब ये कह रहा है कि अध्ययन के लिए पुष्प का चयन करते समय गेंदा, सूरजमुखी और गुलाउदी ना लें, क्योंकि यह एक पुष्प नहीं है वरन पुष्पों का गुच्छा है, जैसा कि आप अगली कक्षा में पढ़ेंगे। यानी कि एक पुष्प नहीं होते, इसके अंदर पुष्पों का गुच्छा होता है। क्या आपने घास, गेहूं, मक्का, आम अथवा अमरूद अमरूद के पुष्प देखे हैं? क्या वे चटकीले हैं? आइए कुछ पुष्पों का अध्ययन करें और समझें। क्रियाकलाप दस, आवश्यक सामग्री एक पुष्प कलिका लेनी है आपको, जो किसी भी पौधे की हो सकती है, धतूरा, गुड़हल, गुलाब, सरसों, बैंगन, भिंडी, गुलमोहर, और साथ ही लेना है ब्लेड, स्लाइड अथवा कागज, आवर्धक लेंस और जल। ठीक है, सात दशमलव दो जीरो का ध्यानपूर्वक अवलोकन करें, कर लेंगे। चित्र सात दशमलव दो जीरो पुष्प कलिका एवं पुष्प। ये बेटा आपके पास पुष्प कलिका है और ये आपका खिला हुआ पुष्प है। इसी से यानी कि पुष्प कलिका ही जब विकसित हो जाती है बेटा तो उससे फूल बन जाता है। इसके अंदर की पंखुड़ियां जो है पहले सिकुड़ी हुई होती हैं और फिर विकसित होकर फैल जाती हैं। इसका जो बाह्य दल होता है वो पुष्प को एक आप कह सकते हो आकृति देता है और साथ ही आप कह सकते हो कली को सुरक्षा देता है। खिले हुए पुष्प का मुख्य भाग या प्रमुख भाग कौन सा है? यह पुष्प की पंखुड़ियां हैं। विभिन्न पुष्पों की पंखुड़ियां अलग-अलग रंगों की होती हैं और जो बेटा उनका बाह्य दल होता है वो लगभग एक समान होता है, हरे रंग का। आपके विचार में कलिका में यह पंखुड़ियां कहाँ बंद थी? कली का या जो जो भी दे रखा था पीछे बेटा, उसका भाग कौन सा था? क्या उसके कौन कौन से भाग थे, मतलब ये पूछना चाह रहा है। क्या आपने अध्ययन किया कि यह भाग छोटी पत्ती की भांति दिखाई देता है और इन्हें बाह्य दल भी कहते हैं? पुष्प के बाह्य दल एवं पंखुड़ियों का भली भांति अवलोकन कीजिए और इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चलिए पढ़ते हैं। पहला, इसमें कितने बाह्य दल हैं? अब सवाल उठता है कि यहां पर हमें क्या दिख पा रहा है? यहां पर हमें ढंग से नहीं दिख पा रहा है, पर अगर हम गौर से देखें तो यहां पर एक है, दो है बेटा, तीन है, चार है, पांच है, ठीक है। तो पांच बाह्य दल हमें यहां पर दिखाई दे रहा है। क्या ये आपस में जुड़े हैं अथवा स्वतंत्र? बाह्य दल आपस में स्वतंत्र हैं, लेकिन ये नीचे से जुड़े हैं एक दूसरे से, तो इसीलिए हम इसमें बोलेंगे जुड़े हैं। बाह्य दल एवं पंखुड़ियों के रंग कैसे हैं? बाह्य दल हरे रंग का है, वहीं पर पंखुड़ियां जो है बेटा वो गुलाबी रंग की है। आपके फूल में पंखुड़ियों की संख्या कितनी है? जो आप फूल लेंगे बेटा, क्योंकि यहां पर बता पाना थोड़ा मुश्किल है, तो मैं अगर बताऊं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, मतलब मोटा मोटा मुझे यहाँ पर क्लियर नहीं हो रहा, पर आप एक फूल लेकर उसके हिसाब से ही उत्तर देंगे। आप इसे करते हुए थोड़ा सा अपने आप को डिफिकल्टी में महसूस कर रहे होंगे बेटा, पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, कोई भी फूल लीजिए और उसके आधार पर इन प्रश्नों के उत्तर आप दे सकते हैं। क्या वे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं अथवा स्वतंत्र? यानी कि जो उनकी जो पंखुड़ियां हैं वो जुड़े हुए हैं? नहीं, पंखुड़ियां स्वतंत्र होती हैं। क्या जुड़े हुए बाह्य दल वाले पुष्प की पंखुड़ियां अलग-अलग हैं या संयुक्त? वो आप बेटा अपने प्रश्न के हिसाब से जो आपने लिया होगा उसके हिसाब से आप करेंगे। अब यहां पर कह रहा है कि सारणी 7.3 को हमें भरना है, पुष्पों का प्रेक्षण। पौधे का नाम लिया हमने गुलाब, और बाह्य दल का रंग अनेक रंग होते हैं, इसमें जो है थोड़ा गुलाबी रंग भी होता है और थोड़ा हरा होता है, थोड़ा सा काला सा दिखाई देता है। पंखुड़ियों की संख्या पांच होती है। रंग कैसा है बेटा बताइए, इसका रंग कैसा है? थोड़ा पिंक है, गुलाबी रंग के भी होते हैं, थोड़े लाल रंग के भी होते हैं, सफेद गुलाब भी आता है, काला गुलाब भी आता है बेटा। बाह्य दल जुड़े हैं अथवा स्वतंत्र, तो आप देखेंगे बाह्य दल जो है वो आपस में जुड़े हुए हैं नीचे की तरफ से, तो यहाँ पर जुड़े लिख लेंगे। पंखुड़ियां जुड़ी है अथवा स्वतंत्र, तो पंखुड़ियां अलग अलग हैं, बाह्य दल जुड़े हैं, पंखुड़ियां अलग हैं। पुंकेसर स्वतंत्र है अथवा पंखुड़ियों से जुड़े हैं तो स्वतंत्र है, ये याद रखना है। स्त्रीकेसर इसमें उपस्थित होते हैं, यानी कि आप ये समझ सकते हैं बेटा कि जो फूल होते हैं बेटा उसमें भी मेल और फीमेल भाग होते हैं। जैसे बॉय और गर्ल होते हैं ना, तो बॉय और गर्ल तो अलग अलग हैं, लेकिन जो फूल होते हैं उनमें बॉय और गर्ल वाला पार्ट एक ही फूल के अंदर पाया जाता है। विद्यालय अथवा किसी अन्य बगीचे में जाकर विभिन्न पुष्पों का अध्ययन कीजिए अथवा अपने प्रेक्षण इस सारणी में लिखें, यानी कि जो आप तथा अपने प्रेक्षण को इसमें लिखना है। इस सारणी के अंतिम दो कॉलम भरें। आप पुष्प के अतिरिक्त जो आंतरिक भाग होते हैं उनको भी आप देख सकते हैं, खाली बाहर की तरफ से नहीं, अंदर की तरफ से भी। उसको स्पष्ट रूप से कब देख सकेंगे? जब पंखुड़ियां अलग हो जाएंगी। जब पंखुड़ियां हो अथवा स्वतंत्र हो, पंखुड़ियां अलग हो जाएंगी तभी आप देख पाएंगे। उदाहरण के लिए धतूरा एवं अन्य घंटा कार पुष्प की पंखुड़ियों की लंबाई में काट आप, यानी कि उसको लंबे रूप में काट कर आप उसके आंतरिक भाग को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं, क्योंकि ये थोड़े से you know लंबे से होते हैं तो इसमें अंदर झांक पाना बहुत मुश्किल होता है, तो इसलिए आप इसको काट कर देख सकते हैं। पुष्प के आंतरिक भाग को स्पष्ट रूप से देखने के लिए बाह्य दल एवं पंखुड़ी को हटाया जाता है या हटा दिया जाता है। चित्र सात दशमलव दो दो को ध्यान से देखें और अपने पुष्प के पुंकेसर और स्त्री केसर को पहचानें। सात दशमलव दो तीन जो बगल में दे रखा है बेटा, उसको ध्यानपूर्वक देखिए। इनमें विभिन्न पुष्पों में पाए जाने वाले, यानी कि जो भी अलग अलग पुष्प होते हैं उनमें पाए जाने वाले विविध प्रकार के पुंकेसर, जो पुरुष वाला भाग होता है उसको देखिए, दिखाया गया है, उसको देखना है हमें। तो यहाँ पर वही कह रहा है कि पुष्प का भाग है बेटा, ये ये पूरा पुष्प है, उसको आधा लंबे रूप से काटा गया है। इसमें यहाँ पर पराग कोश है जहां पर पुरुष वाला हिस्सा होता है पुंकेसर, और बेटा नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ये होता है स्त्री केसर। पुंकेसर जो है वो पुरुष वाला भाग होता है और स्त्री केसर जो है वो मादा वाला भाग होता है। क्या आप पुंकेसर के दोनों भागों की पहचान कर सकते हैं? अपने पुष्प में पुंकेसर की संख्या ज्ञात कीजिए जो आपने पुष्प लिया होगा बेटा। एक पुंकेसर का चित्र बनाकर उसे नामांकित कीजिए। पुष्प के केंद्र में स्थित भाग को स्त्रीकेसर कहते हैं। यदि आप इसे पूरी तरह से नहीं देख पा रहे हैं तो पुंकेसर को हटा दीजिए और उसके बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से आपको वो दिखाई देते हैं। तो पुंकेसर ये सारे हैं। इसमें दो भाग होते हैं बेटा पुंकेसर के अंदर। एक होता है पराग कोश, जहां पर बेटा असली जो पुरुष वाला भाग होता है वो संग्रहित होता है। जब ये विकसित हो जाते हैं तो फट जाता है, इससे बाहर निकल जाते हैं ये। और दूसरा होता है बेटा तंतु, जिनसे इनको पोषक तत्व मिलता रहता है। अभी कह रहा है कि स्त्री केसर के भाग हैं, स्त्री केसर के भाग की बात कर रहे हैं हम, तो इसमें भी हमारे पास तीन हिस्से आ गए। वर्तिकाग्र, जहां से पुंकेसर का अवशोषण होता है, या आप कह सकते अवशोषण कह रहा हूँ, मतलब अब अवशोषण ही कह सकते हैं। और उसके बाद वर्तिका, वर्तिका होता है जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, पाइप लाइक संरचना होती है। और अंडाशय बेटा, जहां पर जाकर पुंकेसर और स्त्री केसर आपस में संयुक्त होकर नए पुष्प का निर्माण करते हैं। अपने पुष्प के स्त्री केसर का नामांकित चित्र आपको कॉपी में बनाना है। अब हम बात करेंगे क्रियाकलाप ग्यारह के बारे में। आइए अब हम एक पुरुष जो पुष्प है उसके अंडाशय की संरचना का अध्ययन करें। यह स्त्री केसर का सबसे निचला वाला भाग होता है जो फूला हुआ होता है। इसकी आंतरिक संरचना का अध्ययन करने के लिए इसे काटा जाता है या काटना पड़ता है। यह जानने के लिए कि अंडाशय को किस प्रकार हटाया जाए, चित्र सात दशमलव दो पांच एवं बी को ध्यान से देखिए, ए और बी को देखिए। तो देखिए आप ऐसे काटेंगे बेटा, काटने के बाद आप जैसे इसे काट लिया आपने, काटने के बाद इसे आप हटा लेंगे। हटाने के बाद आपको कुछ जो है वो ऐसा चित्र दिखाई देगा। दो तरीके से, एक साइड से काटा आपने और एक बिल्कुल ऊपर से काटा, दो तरीके से आपने काटा। पहला जो कटा है वो है लंबाई का काट और दूसरा है अनुप्रस्थ काट, बीचों बीच। अंडाशय की काट को सूखने से बचाने के लिए प्रत्येक काट को जो है सेक्शन पर कुछ जल की बूंदें डाल दीजिए। जल रहेगा बेटा तो सूखेगा नहीं। आवर्धक लेंस की सहायता से अंडाशय अंडाशय की आंतरिक संरचना का अध्ययन कीजिए। क्या आपको अंडाशय में छोटी गोल संरचना दिखाई देती है? इसे बीजांड कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? बीजांड, जहां पर बीज होते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं मादा का वो भाग, मादा यानी कि स्त्री, स्त्री वाले पुष्प का वो हिस्सा जहां पर संलयन की प्रक्रिया होती है, यानी पुष्प के अंदर पाए जाने वाले स्त्री और पुरुष दोनों भाग आपस में संलयित होते हैं। अंडाशय के आंतरिक भागों को अपनी नोटबुक में बनाइए और कुछ और पुष्पों का अध्ययन कीजिए और अध्यापक की सहायता से पार्क से या अन्य बगीचों से लाकर उसे अध्ययन कीजिए। पुष्प के नाम लिखिए, माली की सहायता से नाम बता सकते हैं उसमें, और उसका अध्ययन कीजिए। उसे तोड़ना नहीं है, वहीं पर अध्ययन कीजिए। नोटबुक में जो भी आपने सारणी सात दशमलव तीन में लिखा है उसके आधार पर अपने प्रेक्षणों के उत्तर दीजिए। क्या सभी फूलों में बाह्य दल है, पुंकेसर है, स्त्री केसर है? क्या पुष्प ऐसे भी है जिनमें उपर्युक्त पुष्पांग में से कोई भाग नहीं पाया जाता? क्या किसी फूल में इससे अलग भाग भी मिलते हैं? क्या आपने ऐसे पुष्प भी देखे हैं जिनमें बाह्य दल और पंखुड़ी समान होते हैं? क्या कोई पुष्प ऐसा भी है जिनमें बाह्य दल की संख्या पंखुड़ियों की संख्या असमान होती है? तो ये सब बातें आपको यहाँ पर लिखनी है। क्या आप अब इस बात से सहमत हैं कि सभी पुष्प की संरचना एक जैसी नहीं होती? बिल्कुल सहमत हैं हम। विभिन्न पुष्पों में बाह्य दल, पंख, जो पंखुड़ियां हैं, पुंकेसर, स्त्री केसर की संरचना है, उनमें अंतर होता है। कुछ पुष्पों में इनमें से कुछ भाग उपस्थित भी हो सकते हैं, कुछ में अनुपस्थित भी। आप पत्ती, तना, जड़, इन सभी के लक्षणों के कार्यों के बारे में पढ़ चुके हैं और बहुत अच्छी तरीके से समझा होगा आपने। हमने विभिन्न पुष्पों की संरचना के अध्ययन के बारे में पढ़ा, आप पुष्पों के कार्यों के बारे में जान चुके हैं और इसके बारे में अगले कक्षा में आप बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। हम फलों के विषय में अगली कक्षा में पढ़ेंगे और जानेंगे किस तरीके से फल का निर्माण होता है।